वो कहते हैं ना कि कभी ना ओ गाड़ी पर तो कभी गाड़ी पर ना ओ, आज तेरी बारी तो कल मेरी बारी सबका दिन आता है शारुख खान जो है वो इस वक्त आरेन खान वाले ड्रक्स मामले में बहुत ही ज़्यादा परिशान है ना पैसा काम आ रहा है ना पहचान काम आ रही है शारुक खान के फैंस बले शारुक खान और आरन खान को अपने माबाप से बड़ा दर्जा दे रहे हो उन्हें भगवान मान रहे हो लेकिन अपरादी सिर्फ अपरादी ही होता है अपराद चाहे छोटा हो या बड़ा अगर अपराद छोटा या बड़ा ना होता तो भई, ट्राफिक रूर्स तोड़ना हेलमेट ना लगाना ये भी तो अपराद है जिसके लिए आप सजा भुगतते हो चाहे जेल जाते हो, चाहे पैसे भड़ते हो तो फिर ड्रक्स वाली जो बात है ये अपराद की श्रेडी में क्यों नहीं आता शारुक खान के फैंस के लिए ये समझना दरा एंट्रेस्टिंग है और ये लोग कभी समझ नहीं पाएंगे सोशल मेडिया पर लोग यही कह रहे हैं सुषान सिंग रादपूत के फैंस के शारुक खान को अपने कर्मू की सजा मिली है सुषान सिंग रादपूत एक ऐसा कलाकार जो अपनी मेहनत से बॉल्यूट में अपना एक मुकाम बनाता है एक पैचान बनाता है उचाईयों तक जाता है सफलता हांसिल करता है स्टेज के उपर और सेरिमनी के दोरान ये बात हम सभी ने देखी यहां तक कि सुषान सिंग राठपूत की मौत के बाद जब तस्वीर भी शेयर करते हैं तो स्क्रीन शॉट लेकर गूगल से उन तस्वीरों को पीट करते हैं क्या सुषान की इनके पात तस्वीर ही नहीं थी चलिए माल लेते हैं तस्वीर नहीं थी आपने स्क्रीन शॉट लिया था गूगल से इतना बड़ा प्रोड़क्शन हाउस है वी एफेक्स का काम करते हो एक छोटा सा फोटोशॉप का काम था वो करवा के स्क्रीन शॉट वाला जो क्रॉस था उसे तो कैंसल करवा दे थी इत स्क्रिप्टेर थी स्क्रिप्ट के अनुसारी वो लोग काम कर रहे थे लेकिन ये उस स्क्रेप्ट का हिस्सा था जिसे सुशान सिंग राजपूच जैसे बाहरी कलाकार को बदनाम करने के लिए रचा गया था कि आखिर कैसे एक बाहरी लड़का अपनी मेहनत के दम पर रात तो रात सुपर स्टार बन जाता है धोनी जैसे फिल्म में उसे लीड रोल मिलता है जिसे वो बखु भी निभाता है धोनी जैसा चलना उठना बैटना बोलना सब कुछ करता है एक आम इंसान एक आम सा कलाकार इतना बड़ा सुपर स्टार बनके इनकी केटेगरी में आके ख अगर अगपर चीप गेश के तौर पर बुलाया जाने लगा ये बात इन बॉलीवड वालों को हजम नहीं हो रही थी इसलिए पियार स्ट्रेजी के खिलाप सुशान सिंग रादपूत के अगेंद बहुत सारी चीजे रची गई भले शारुक खान के फैंस ये बोले कि शारु खान कभी भी इस तरह से एक बारी कलाकार का भरे मंज पर अपमान नहीं करते जिन शारुक खान के फैंस को ये लग रहा है कि ये स्क्रिप्टेड था हसी मजाक का एक हिस्सा था तो बता दे उन्हें कि इस एवेंट के बाद सुशान सिंग रादपूत काफी निरास थे परि ठीक बात उसने ये कहा था कि इस घटा ने सुशान सिंग रादपूत का दिल तोड़ दिया उन्हें लगा था कि जब उन्हें स्टेट पर बुलाय जाएगा तो उनका आइडल शारुक खान उनके बारे में पूछेगा कि वो किस तरह से मेहनत करके यहाँ पे आएं टीवी स बॉलिड में आने पर बड़े परदे पार आने पर उन्हें कैसा लग रहा है कितनी मेहनत की क्या क्या चीजे जेली लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ वहाँ पर उनका सिर्फ और सिर्फ मजा उड़ाय गया उनके फैमली तक का मजा उड़ाय गया कि यह जो डांस करता है इस कि दर्दी से सुशान सिंह राथ पूत का उस समय मजाक उड़ा रहे इसी तरह का मजाब चारु खान ने भरी सभा में नील नितिन मुकेश का उड़ाय था वहीं पर उनके पिता बैठे थे तब नील नितिन मुकेश ने शारुक खान की जबर दस बैजदी कर दी थी तो यह इपने कर्म हैं जिनकी कर्मों की सजा उन्हें आज मिल रही है। एक समय शारुक खान ने बरी जंता में सुशान सिंग राथपूत का मजाग बनाता। का मज़ा क्यों बना रहे हो यह बात बॉलू डॉलो को बुरी लग रही है तो यही है कि अपने अपने कर्मों की सजा सब को यहीं पर भुगत कर जानी है चाहे वो आम हो चाहे वो खास हो चाहे बारी हो चाहे बीतरी हो चाहे कोई भी हो